एक और एलिसी पर चीन के साथ तनातनी चारी है वहीं दूसरी और पाकिस्तान अपनी नापाक कर्दोतों को अंजान देने में लगा हुआ है खबरों के मताबिक P.O.K. में पाकिस्तान की वायूसिना लडाकों विमानों की तैनाती बढ़ा रही है शनिवार को P.A.F. में मौजूदा प्रमुक एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने P.O.K. में इस्थितिक एयर बेस का दोरा भी किया P.A.F. की खबर के मताबिक पाकिस्तान वायूसिना के प्रमुख ने शनिवार को पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में एक बेस का दोरा किया वहाँ उन्होंने विबिन ऑपनेशनल गतिवधियों का जायजा लिया PTI ने रेडियो पाकिस्तान के हवाले से बताया कि गिल्गित बलिस्तान के स्कार्दू में PAF बेस कादरी में मौजू जवानों को संबोधित करते हुए पाकिस्तान के एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अन्वर खान ने कहा कि PAF अपनी सिस्टर सर्विसिस के साथ कभी भी प्रतुकूल परिस्थिती में किसी भी दुस्तास का जवाब देने के लिए तयार है खाने वहाँ अपनी जवानों से कहा कि पाकिस्तान वायू से नक्षेतर में भूर अन्नितिक विकास के प्रतीप पूरी तरीके से सतर्क है और दुश्मिन की आकरामक्ता को विफल करने के लिए तयार है PAF चीफ ने अपने इस दौरे के समय बेस पर फाइटर एरग्राफ और कॉंबिट सपोर्ट की चीजों की तेजी से की जारी तराती का भी जायसा लिया इससे कुछ दिन पहले कुफिया सुत्रों के हवाले से खुलासा हुआ था कि जम्य कश्मीर के राजूरी सेक्टर के सामने पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर में चीन ने पाकिस्तान को सर्विलांस सिस्टम से लेस किया है सुत्रों के हवाले से जनकारी सामने आई थी कि पीओ के जियारत टॉप और फॉरवर्ड डेफेंस लोकेशन चलीरा में कहीं जगों पर पाकिस्तान ने चीन की मदद से आधुनिक सर्विलांस सिस्टम लगाया है इस सर्विलांस एक्विप्मेंट से भारती सरक्षा बलू की सामरिक गत्विधियो पत नजर अगने का बड़ा प्लान तयार किया गया है